आज हम पास्ट इंडेफिनिट और past simple and past continuous के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आपको मैं एक थोड़ी सी एक नॉलेज के लिए कुछ वर्ड्स हैं। तो सम टाइम एक्सप्रेसिंग वर्ड्स, ये वर्ड्स हैं, ये टाइम एक्सप्रेसिंग वर्ड है, सम टाइम एक्सप्रेसिंग वर्ड। ये देखिए सम टाइम, ये सम टाइम नहीं है, सम टाइम, सम जो टाइम एक्सप्रेसिंग वर्ड्स लिख सकते हैं आप इसको, टाइम एक्सप्रेसिंग वर्ड्स, जैसे it is time, it is about time, it is high time. बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ी सी एडवांस पैटर्न है। It is time, it is about time, it is high time. ये जो तीन वर्ड आपको कहीं पर भी मिल जाएं तो आपको पास्ट सिंपल टेंस का इस्तेमाल कर देना है, यानी कि वर्ब की सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल कर देना है। जैसे येस्टरडे है, yesterday, yesterday morning, yesterday evening, yesterday, yesterday morning, yesterday evening, the day before yesterday, yesterday यानी कि बीता हुआ कल और बीते हुए कल से पहले, the day before yesterday, the other day, ago, last morning, last evening, last month, last year, last moment कह सकते हैं आप इसको। Last morning, last evening, last month, last year, last moment. और अगर आप ऐसी कुछ डेट आ जाए इन मई 2024, फिफ्टींथ अगस्त 1947, फिफ्टींथ अगस्त 1947, तो ये डेट आ जाए तो आप पास्ट सिंपल टेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वर्ड्स हैं, अगर ये कहीं पर भी आ जाए तो आपको पास्ट सिंपल टेंस का इस्तेमाल करना है। ये जो पास्ट सिंपल टेंस का इस्तेमाल कब करें, पास्ट सिंपल टेंस का इस्तेमाल कब करें, यानी कि जो घटना पास्ट में घटी है और यानी कि complete by the time of speaking, ये कह सकते हैं कि complete by the time of speaking, complete by the time of speaking यानी कि वह चला गया है, वह चला गया। एक होता कि वह जा चुका है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। आपको थोड़ा सा आइडिया लगाना है कि जब भी आप स्पोकन के अंदर, जब भी आप स्पोकन के अंदर आप पास्ट की बात करते हैं तो आप 100% में से 95% आपको पास्ट सिंपल टेंस का इस्तेमाल करना है। स्पोकन इंग्लिश के अंदर जब भी आप पास्ट की बात करते हैं तो आपको पास्ट सिंपल टेंस का इस्तेमाल करना है, पास्ट सिंपल टेंस का इस्तेमाल करना है। तो ये जो वर्ड्स है सारे के सारे ये पास्ट सिंपल टेंस के लिए इस्तेमाल होंगे। Past simple tense, past simple tense का मतलब है पास्ट इंडेफिनिट टेंस। ये सारी की सारी जो मैं आपको जो वर्ड्स बता रहा हूँ ये पास्ट सिंपल टेंस के लिए इस्तेमाल होंगे। और स्पोकन इंग्लिश के अंदर जब भी आप पास्ट की बात करेंगे, तो हमें मोस्टली और 100% वी शुड यूज क्या, पास्ट सिंपल टेंस, यानी कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। ये फंडा है, सब्जेक्ट लगाना है और सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो, सब्जेक्ट जो है चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, आपको वर्ब की सिर्फ और सिर्फ सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल करना है। तो ये एक प्रोसेस है। अब हम इसके ऊपर एग्जाम्पल्स करेंगे, सारी चीज़ें आपको एग्जाम्पल से समझाएंगे वन बाई वन, इसलिए आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना है। तो अब देखिए, मैंने कुछ सेंटेंस लिखे हैं पास्ट सिंपल टेंस के। उसने मेरी सहायता की, माली ने पौधों को पानी दिया, भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ, भारतीय क्रिकेट टीम ने अच्छा खेला, मैं कल उससे मिलने मिला था, उसने अपना काम अच्छे से किया था, मेरे दोस्त ने यह पेन जापान में खरीदा था, हमने दीपावली पर मिठाइयाँ बांटी, हमने दीपावली पर मिठाइयाँ बांटी। तो ये सारे के सारे सेंटेंस जो हैं अगर आप देखेंगे तो ये पास्ट सिंपल टेंस हैं। और पास्ट सिंपल टेंस का आपको फॉर्मूला मैं बता चुका हूँ कि subject plus V two plus object. Subject आपको ये चेक करना ही नहीं है कि सिंगुलर है या प्लूरल है। तो उसने मेरी सहायता की, यानी कि ही सहायता करना, करने की इंग्लिश क्या होती है, हेल्प, तो ही हेल्प मी। माली ने पौधों को पानी दिया, यानी कि गार्डनर, गार्डनर पानी देने की इंग्लिश होती है वाटर, तो वाटर की सेकंड फॉर्म बनेगी वाटर्ड। माली ने पौधों को पानी दिया तो gardener watered the plants, gardener watered the plants. Bharat उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ, so India, India got freedom in 1947, India got freedom in 1947। भारतीय क्रिकेट टीम ने अच्छा खेला, so Indian cricket team, ICT, Indian cricket team played क्या, वेल। मैं कल उससे मिला था, मैं कल उससे मिला था, तो आई मीट की met, I met him yesterday. उसने कल अपना काम अच्छे से किया था, उसने अपना काम कल अच्छे से किया था, तो ही did, he did his work, अच्छे से किया था, सिंसियरली। बच्चे ध्यान रखना है, ये जो कि मेरे दोस्त ने यह पेन जापान में खरीदा था, मेरे दोस्त ने यह पेन जापान में खरीदा था। जैसे कोई पेन है और हो सकता है किसी का फ्रेंड जापान में हो, जो तो ये पेन है, और मान लीजिए अरे आपने ये पेन कहाँ से खरीदा, तो मेरे दोस्त ने पेन जापान में खरीदा था, तो आप इसकी इंग्लिश कैसे बनाएंगे, सो माय फ्रेंड, खरीदने की इंग्लिश क्या आती है? बाई। तो my friend bought this pen in Japan. मैं यहाँ एक चीज़ भूल गया था कि he did his work sincerely, तो यहाँ पर जो डिड जो है ये वर्ब है, मैन वर्ब है, और ये जो मैन वर्ब जो बनी है तो डू, डिड और डन, ये तीनों फॉर्म में है। जैसे डू करना, डिड सेकंड फॉर्म और डन थर्ड फॉर्म, ये चेक कर लेना आप। हमने दीपावली पर मिठाइयाँ बांटी, हमने दीपावली पर मिठाइयाँ बांटी तो वी, मिठाइयाँ बांटने की इंग्लिश क्या होती है? Distributed, we distributed, distributed the sweets, we distributed the sweets on the occasion of, on the occasion of Deepawali या दिवाली। तो आपने देखा ये जो सारे के सारे टेंस हैं, सेंटेंस हैं, ये सारे के सारे पास्ट सिंपल टेंस के हैं, पास्ट सिंपल टेंस के हैं। तो आपको इस तरह से ये चेक करना है, सेंटेंस बनाने हैं, प्रैक्टिस करनी है। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको कुछ हाथ लगने वाला नहीं है। तो मैं तो आपसे यही कोशिश करता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा यही करें कि आप प्रैक्टिस करें। मैं जो आपको जो फॉर्मूले दे रहा हूँ, जो आपको सेंटेंस दे रहा हूँ, ये मैं कुछ सेंटेंस तो जब तक आप खुद नहीं बनाओगे, खुद मेहनत नहीं करोगे, तब तक माइंड में चीज़ें बैठती नहीं है। तो इसलिए ऐसे सेंटेंस आप खुद बनाइए। इस सेंटेंस को मैंने जो लिखे हैं, तो इस सेंटेंस को पहले आप एक बार इस बोर्ड पे मैं जो लिख रहा हूँ, जो बना रहा हूँ, उसको विदाउट चेक किए आप खुद बनाइए एक बार, क्योंकि आपकी सेल्फ प्रैक्टिस होगी और उससे आपका माइंड काम करेगा। तो आपकी सेल्फ प्रैक्टिस ही आपको उस मंजिल तक लेके जाएगी। तो नेक्स्ट देखिए कि हम इसको नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंस कैसे बनाते हैं। तो अब देखिए, अब हमें नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनाने हैं। अगर पास्ट सिंपल टेंस है, उसका नेगेटिव स्ट्रक्चर बनाना है, तो subject, did helping verb, verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट, ये याद रखना बच्चों। और अक्सर हम इसको बनाने में गलती कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि हम डिड के साथ में या तो डिड लगाते ही नहीं है, या फिर डिड के साथ में हम सेकंड फॉर्म लगा देते हैं, या I N G लगाते हैं, या कुछ लगा देते हैं। तो डिड के साथ में जब भी आप कोई वर्ब लगाएँ तो वो फर्स्ट फॉर्म लगाएँ, और डिड जो हेल्पिंग वर्ब यूज होती है वो हमेशा पास्ट सिंपल टेंस का जब हम नेगेटिव बनाते हैं उस टाइम लगती है। तो जैसे मैंने यही सेंटेंस उठा लिए हैं, उसने मेरी सहायता नहीं की, मैंने बनाया इसका नेगेटिव कि उसने मेरी सहायता नहीं की। अगर उसने मेरी सहायता नहीं की तो he did not help me, he did not help me. तो यहाँ पर ये देखना है कि डिड, ये जो है डिड जो है, तो यहाँ पर डिड नॉट हो जाएगा। जब आप नेगेटिव बनाएँगे, मैंने मिस्टेक कर दिया, subject plus did not plus V one plus object, तो he did not help me, उसने मेरी सहायता नहीं की। माली ने पौधों को पानी नहीं दिया, तो gardener did not water the plant, water the plant. Bharat उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ, ये तो ये फिक्स है, इसको तो हम चेंज नहीं करेंगे। भारतीय क्रिकेट टीम ने अच्छा नहीं खेला, Indian cricket team did not play well. मैं कल उससे मिला था, मैं कल उससे मिला था, मैं कल उससे नहीं मिला, तो I did not meet him yesterday. उसने अपना काम अच्छे से किया था, उसने अपना काम अच्छे से नहीं किया था, तो he did not work, he did not work sincerely. मेरे दोस्त ने यह पेन जापान में नहीं खरीदा था, my friend, my friend did not buy this pen in Japan. हमने दीपावली पर मिठाइयाँ नहीं बांटी, we did not distribute the sweets on the occasion of Deepavali. उसने मेरी सहायता की तो ही हेल्प मी, उसने मेरी सहायता नहीं की, ही did not help me. अब मान लीजिए आप देखें तो मैं इस दो सेंटेंस को इंटरोगेटिव में चेंज करता हूं। जैसे एक सेंटेंस लेते हैं, क्या उसने तुम्हें माफ कर दिया, क्या उसने तुम्हें माफ कर दिया, क्या उसने तुम्हें क्षमा कर दिया, साइन ऑफ इंटरोगेशन। क्या उसने तुम्हें क्षमा कर दिया, माफ कर दिया, तो यहां पर क्या आएगा, did, did he forgive you, did he forgive you, क्या उसने तुम्हें माफ कर दिया, क्षमा कर दिया, so did he forgive you. उसने मेरी सहायता की, क्या उसने तुम्हारी सहायता की, did he help you, did he, did he help you in difficult time. क्या माली ने, माली ने पौधों को पानी दिया, so did gardener water the plant? Did gardener water the plant? यानी कि आप समझ गए होंगे जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। ये इंटरोगेटिव सेंटेंस भी हम ऐसे तैयार कर सकते हैं, ऐसे बना सकते हैं। तो क्या उसने तुम्हें क्षमा कर दिया? Did he forgive you? क्या उसने तुम्हारी सहायता की? Did he help you? क्या माली ने पौधों को पानी दिया? Did gardener water the plant? उसने तुम्हारी सहायता क्यों नहीं की? Why did he not help you? उसने तुम्हारी सहायता क्यों नहीं की? Why he did not help you? माली ने पौधों को पानी क्यों नहीं दिया? Why the gardener did not water the plant? Why the gardener did not water the plant? तो इस टाइप से आप बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं। भारतीय टीम ने अच्छा क्यों नहीं खेला? Why Indian cricket team did not play well? भारतीय क्रिकेट टीम ने अच्छा क्यों नहीं खेला? Why Indian cricket team did not play well? तुम उससे कल क्यों नहीं मिले? Why you did not meet her yesterday? तो इस टाइप से हम बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं। आई होप आपको ये जो स्ट्रक्चर है ये समझ में आया होगा। तो यहाँ पर हमारा पास्ट सिंपल टेंस जो है वो फिनिश होता है। तो अब हम पास्ट कंटिन्यूस टेंस करने जा रहे हैं। और पास्ट कंटिन्यूस टेंस यानी कि कोई इवेंट, कोई थिंग, कोई घटना, कोई काम पास्ट में जारी था, पास्ट में जारी था, तो ऐसी सिचुएशन के अंदर आप पास्ट कंटिन्यूस टेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई इवेंट, कोई घटना, कोई थिंग, कोई वर्क पास्ट में जारी था, तो सब्जेक्ट वाज और वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में आईएनजी, ऑब्जेक्ट, यानी कि ये आपकी क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। तो यहाँ पर वाज किसके साथ में आ जाएगा, सिंगुलर के साथ में, और वर्ब किसके साथ में आ जाएगा, प्लूरल के साथ में। ये चेक कर लेना आपको। वाज किसके साथ में आएगा, एक वचन कर्ता के साथ में, वर्ब किसके साथ में आएगा, बहुवचन कर्ता के साथ में। और अगर आपको नेगेटिव बनाना है तो was not, were not, verb किस फर्स्ट फॉर्म के साथ में आईएनजी, ऑब्जेक्ट, ये सेम है। मैं जैसे एक घटना लीजिए, एक, एक माइंड मैप बनाइए कि मैंने आपको कल काफ़ी बार फ़ोन किया मगर आप मेरा फ़ोन नहीं उठा रहे थे। अच्छा अच्छा, कल तो मैं पढ़ रहा था उस टाइम, उस टाइम मैं कल पढ़ रहा था, मैं कल उस टाइम पढ़ रहा था, तो मैं कल रात पढ़ रहा था। So I was studying, I was studying at that time, उस वक्त, एट दैट टाइम मैं कल पढ़, कल रात पढ़ रहा था, I was studying at that time.
at I, I was studying at that night, at that time at yesterday's night. वे सड़क पर घूम रहे थे, यानी कि क्या आपने उनको देखा, क्या आपने उनको देखा? तो आप इसको ये भी बना सकते हैं, जैसे एक बार I was studying at that time, I was studying yesterday night, या आप येस्टरडे नाइट कर सकते हैं आप। कुछ बच्चे सोच रहे हैं कि सर ने हिंदी कुछ लिखी है और इंग्लिश कुछ बना रहे हैं। तो वे सड़क पर घूम रहे थे, क्या आपने उनको देखा? हाँ हाँ, वो तो सड़क पर घूम रहे थे। So they were, they were walking on the road, walking on the road, वो तो कल सड़क पर घूम रहे थे। They were walking on the road. बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे थे, बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे थे। So children were shouting, children were shouting in the class, children were shouting in the class. और टीचर फोन पे बातें कर रहा था, but teacher was talking on the phone call. Children were shouting in the class and teacher was talking on the, teacher was busy on the phone call. मदारी अपना खेल दिखा रहा था, मदारी अपना खेल दिखा रहा था। तो मदारी जो होता है वो जगलर होता है। क्या होता है? Juggler. Juggler was showing, juggler was showing his tricks. मदारी अपना खेल दिखा रहा था। Juggler was showing his tricks. वे क्या वे गलत दिशा में नहीं जा रहे थे? देखिए, क्या वे गलत दिशा में नहीं जा रहे थे, कौन सा सेंटेंस है? इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस है। आपके बार आपको थोड़ा सा फंस गए होंगे, क्या वे गलत दिशा में नहीं जा रहे थे? Interrogative negative. So were they, were they not going into the wrong direction और साइन ऑफ इंटरोगेशन। क्या वे गलत दिशा में नहीं जा रहे थे? Were they not going into the wrong direction. मैं कल रात नहीं पढ़ रहा था। I was not studying yesterday night. वे सड़क पर नहीं घूम रहे थे। They were not walking on the road. बच्चे कक्षा में शोर नहीं मचा रहे थे। Children were not shouting in the class. मदारी अपना खेल नहीं दिखा रहा था। The juggler was not showing his tricks. क्या वे गलत दिशा में जा रहे थे? Were they going into the wrong direction? तो there are so many things, it is depend on your practice, on your practice. सारा खेल प्रैक्टिस का बच्चों। मैंने तो मेरे हिसाब से काफ़ी कुछ करवा दिया है इस क्लास में, और कुछ आपको एक दो पॉइंट और बताने हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक्चुअली हम पास्ट हैबिट के लिए भी कई सारी चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं, तो उसको भी हम चलते चलते देख लेते हैं।
तो देखिए नेक्स्ट हमारा past habitual action. Past habitual action के लिए आप यूज टू का इस्तेमाल कर सकते हैं। Use to, past habitual action के साथ में use to plus V one ये आप फॉर्मूला लगा सकते हैं। यानी कि भूतकाल में आदत से संबंधित, जैसे हम सवेरे सवेरे व्यायाम क्या करते थे, हम सवेरे सवेरे व्यायाम करते थे। मैं पिछले महीने तक कॉलेज में पढ़ता था, वह हमेशा मुझे रात्रि के भोजन पर आमंत्रित करता था, वह हमेशा अपने प्रेमी का कॉलेज में इंतजार किया करती थी, करती थी या किया करती थी। मैं बचपन में फुटबॉल खेला करता था। ये सारी की सारी क्या है, पास्ट हैबिट है। देखिए इसको कैसे बनाते हैं हम। हम सवेरे सवेरे व्यायाम करते थे, so we use to take exercise, we use to take exercise in the morning, we use to take exercise in the morning. तो यहाँ पर टेक जो है ये क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। मैं पिछले महीने तक कॉलेज में पढ़ता था, so I use to study, I use to study in the college last month, I use to study in the college last month. वह हमेशा मुझे रात्रि के भोजन पर आमंत्रित करता था। He always, he always use to invite me, he always use to invite me on the dinner, he use to invite me on the dinner. वह हमेशा अपने प्रेमी का कॉलेज में इंतजार किया करती थी। She always, she always wait for him, she always use to wait for him, she always use to wait for him in the college campus. मैं बचपन में फुटबॉल खेला करता था। I use to, I use to play football, I use to play football in my childhood. तो ये हमने कुछ ट्रांसलेट किए सेंटेंस, और ये यूज टू जो है ये पास्ट हैबिचुअल एक्शन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पास्ट हैबिचुअल एक्शन के लिए मैंने आपको बता दिया है कि कैसे यूज, और यूज टू से हम नेगेटिव बना, बना सकते हैं। हम सवेरे सवेरे व्यायाम नहीं किया करते थे, we used not to, we used, Not to take exercise, not to take exercise in the morning, इस साइड बना सकते हैं। मैं बचपन में फुटबॉल नहीं खेला करता था। I use not to play football in the in my childhood. वह हमेशा अपने प्रेमी का कॉलेज में इंतजार नहीं किया करती थी। She use not to wait for for her for her lover, she use not to wait for her lover in the college campus. इस टाइप से आप बहुत सारे सेंटेंस जो हैं वो बना सकते हैं। तो माय फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। और तो अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें। आज के लिए इतना ही फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।